आजकी वीडियो में हम बात करेंगे पशुगों का दूद बढ़ाने के लिए बढ़ाने के लिए आप किस फार्मूले का प्रयोग कर सकते हैं तो यह फार्मूला मेडिकल स्टोर पर बड़ी आसानी से उपलब दो जाता है एक किलो का यह प्रोलेक्ट एम नाम का यह पाउडर है और यह पाउडर बड़ा ही जबरदस्त एक मिनरल मिक्स्चर है यह बड़ा ही practical formula हमने इसको काफी बार प्रयोग किया और आज मैं इसकी वीडियो बना करके आपके साथ share कर रहा हूं क्योंकि इसके काफी अच्छे results हैं और यदि आप भी इसको प्रयोग करते हैं और किस पशू पर इसको प्रयोग किया जा सकता आगे सारी वीडियो में बात होगी तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो शुरू करते हैं यहां पर देख सकते हैं एक किलो का प्रोलेक्ट एम पाउडर हमने लिया है इसके साथ में इसके इंग्रिडियेंट्स आप देख सकते हैं शतावर, सफेद, मुसली, जीवंती, इसमें काफी अच्छे जो जड़ी बूटियां होती हैं जो पशु को दूद बढ़ाने के लिए और पशु की दूद की कैपेश्टी शमता को बरकरार रखने के लिए जरूरी होती है वो सभी जड़ी बूटियां इसमें शामिल की गई है इस पाउडर को आपको एक किलो गुड जिसको इंग्लिश में जैगरी बोलते हैं गुड में काफी अच्छा कैल्सीम पाया जाता है और यदि आपको ओर्गैनिक गुड मिल जाता है तो और भी ज़्याद अच्छी बात है एक किलो प्रो लेक्टेम के अंदर आपको एक किलो गूड शामिल कर लेना यहाँ पर आप थोड़ा सा गेहूं काटा भी इसमें मिला सकते हैं यदि आप लड़ू की क्वैंटिटी को बढ़ाना चाते हैं और इसके साथ में आप इसमें 500 ग्राम सरसों का तेल शामिल कर ले सरसों के तेल की जरूरती सीलिए है क्योंकि लड़ू बनाने में सरसों का तेल से इसको चिकनाई मिलेगी और काफी अच्छे लड़ू बन करके तयार हो जाएंगे इस सारे मिश्रंड को तयार करने लेने के बाद लगबग 2 किलो 500 ग्राम यानि कि धाई की जेक आसपास मिश्रंड तयार हो जाएगा इसको आप अपने हातों से जैसे आप घर पर लड़ू तयार करते हैं हलवाई की दुकान से लड़ू खरीद कर लाते हैं उस शेप में आप इसके 10 लड़ू तयार कर ले लड़ू का वजन लगबग बराबर रखना है 10-20 ग्राम उपर नीचे हो सकता है आपको सभी लड़ू की क्वेंटिटी मात्रा बराबर रखनी है 10 लड़ू तयार कर लेने के बाद आपको इनको ढखकर की अच्छी प्रकार से एर टाइट बॉक्स में रख देना है ऐसे इस फान पर रख देना जहां पर इनको हवा खराब ना करे 10 दिन तक इनका प्रियोग करना है परती दिन आपको पशू को खाली पेट या फिर चारा प्राणी होने के एक घंटे बाद जब आपने पशू को पानी पिला दिया और आपका पशू आराम से बैठ करके जुगाली कर रहा है उस समय आपको परती दिन आपको या अपने पशू को एक लड़ू खिलाना है तो क्योंकि काफी अच्छा यह फार्मूला और हमने दो तीन बार इसका प्रियोग किया है तो काफी अच्छे रिजल्ट इसके इससे पशू का दूद काफी अच्छा बढ़ता है इस मिनरल मिक्सर से आप अपने ड्राई होते पशू का भी दूद बढ़ा सकते हैं जो गाए भेंस ग्याबिन हो चुकी है और आपको यह कंफर्म है कि वह अभी चार-पांच-छे महिने की ग्याबिन है और अभी उसका दूद लगातार कम हो रहा है तो ऐसे पशू के लिए भी आप इसका प्रियोग कर सकते हैं ओक्सी टॉक्सिन टीका लगाने की जरूरत जिन पशू को पढ़ती है उन पशू का टीका भी इससे कई बार छुट जाता है और पशू अपने आप दूद देना शुरू कर देता है इससे दूद का जो और तो वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें